दोस्तों, अगर आप YouTube creator हैं तो अभी आपको रिसेंटली इसी सितंबर मंथ में एक नोटिफिकेशन आया होगा कुछ इस तरीके का। आपका यूएस का tax form जो है 2024 के एंड में एक्सपायर हो जाएगा, तो उसको आप एडसेंस में जा कर के रीसबमिट कर दें। देखिए, वैसे तो December 2024 से पहले आप इस फ़ॉर्म को कभी भी भर सकते हैं, लेकिन बाद में आप कहीं भूल जाएं और मिस हो जाए और फिर प्रॉब्लम हो जाए, तो उससे अच्छा है आप इस फ़ॉर्म को अभी भर लें। तो आइए फटाफट से सीखते हैं कि इस फ़ॉर्म को कैसे भरना है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो जिस अकाउंट से आपका YouTube चैनल मोनेटाइज हुआ है, जो जीमेल अकाउंट आपका है,
मेरा आप देखो तो ये Meri Mom Ki Kitchen नाम से है, तो पहले हम इस पर क्लिक करके लॉगिन कर लेंगे। अब जब आपने इस पर लॉगिन कर दिया तो अब गूगल सर्च पे आप लिखेंगे एडसेंस। जैसे अभी ये लिखा एडसेंस, तो यहाँ पर लिखा आ गया एडसेंस लॉगिन। तो आप इस एडसेंस लॉगिन पर क्लिक कर देंगे इस तरीके से। अब जब आपने क्लिक किया तो ऐसे ऊपर गूगल एडसेंस लिखा आ रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। तो अब अपने तो ये अपने आप ही उसी अकाउंट से गूगल एडसेंस ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आप जाएंगे पेमेंट पर। यहाँ लेफ्ट साइड में आप देख रहे हैं AdSense for YouTube, brand safety, payment, account, feedback, ये सब लिखा है ना। तो आप यहाँ पर पेमेंट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद ये दो ऑप्शन आ जाएंगे, पेमेंट इन्फो और वेरिफिकेशन चेक। तो आप यहाँ पर पेमेंट इन्फो पे क्लिक करेंगे। पेमेंट इन्फो पे क्लिक करने के बाद एक नई विंडो खुलेगी, पेमेंट्स अकाउंट YouTube इंडिया, ये ऑलरेडी लिखा हुआ है, ठीक है। अब आप यहाँ पर नीचे आएंगे, कर्सर से इस तरह से नीचे आ जाएंगे और आप यहाँ पर देख रहे हैं सेटिंग, तो यहाँ पर आप मैनेज सेटिंग पर क्लिक करेंगे। इस जगह पर मैनेज सेटिंग पर क्लिक कर देंगे और फिर अगला पेज खुलेगा। अब आप यहाँ नीचे देखेंगे तो पेमेंट प्रोफाइल पर अगर आप आएंगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पर लिखा है सिंगापुर टैक्स इन्फो और यहाँ लिखा है यूनाइटेड स्टेट्स टैक्स इन्फो, ठीक है। सिंगापुर टैक्स इन्फो हमें इसका कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ Us tax इन्फो की बात यहाँ पर हो रही है क्योंकि हमें YouTube पे नोटिफिकेशन आया था Us tax इन्फो में फिर से भरनी है। तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब नीचे यहाँ पर आ रहा है मैनेज टैक्स इन्फो, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। अब जब आपने मैनेज टैक्स इन्फो पे क्लिक किया तो यहाँ पर दो फॉर्म खुल गए, एक सिंगापुर और एक नीचे यूनाइटेड स्टेट। तो अगेन हमें सिंगापुर से कोई मतलब नहीं है, हमें वहाँ पर कुछ क्लिक नहीं करना है। यहाँ नीचे लिखा है शो टैक्स डिटेल डॉक्यूमेंट, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ क्लिक करने के बाद आप इधर देख रहे हैं राइट साइड में लिखा है सबमिट न्यू फॉर्म। क्योंकि हमें इस साल ये नोटिफिकेशन आया है तो इस साल से पहले पहले हमको ये फॉर्म को दोबारा फिल करना है। पहले ऑलरेडी भरा हुआ है इसलिए यहाँ पर लिखा है क्लेम क्लेम क्लेम। तो अभी आपको सबमिट न्यू फॉर्म पे क्लिक कर देना है और ये पूछेगा कि अगर आपको नया फॉर्म भरना है तो पिछला वाला सब कुछ हट जाएगा, तो आपको स्टार्ट न्यू फॉर्म पे क्लिक कर देना है।
स्टार्ट न्यू फ़ॉर्म पे क्लिक करके ये फिर से आपसे पूछेगा, तो आपको इसमें कुछ 10-15 मिनट लग जाएंगे पढ़ पढ़ के भरने में, तो ये आपको बताएगा, लेकिन आपको स्टार्ट फ़ॉर्म पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट फ़ॉर्म पे क्लिक करते ही एक बार फिर से आपके जीमेल आईडी का पासवर्ड पूछेगा, तो आपको जीमेल आईडी का लॉगिन पासवर्ड एक बार फिर से डाल देना है। अब जैसे ही आपने पासवर्ड डाला तो अब आपका न्यू फ़ॉर्म खुल जाएगा और आपको एक एक करके इस फ़ॉर्म को भरना है। सबसे पहले यहाँ पर ये पूछ रहा है यूनाइटेड स्टेट टैक्स इन्फो में कि आप जो इंडिविजुअल हैं या फिर आप नॉन इंडिविजुअल एंटिटी हैं। तो अगर आप इंडिविजुअल एंटिटी हैं तो इंडिविजुअल पे क्लिक करेंगे। अगर आप अकेले ही अपना अकाउंट देखते हैं, कोई कंपनी नहीं है, कुछ नहीं है, तो आप इंडिविजुअल पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब इसके नीचे ये पूछ रहा है कि आप रेजिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स हैं या फिर नहीं है। तो अगर आप यूनाइटेड स्टेट के रेजिडेंट नहीं है, किसी और कंट्री के हैं, इंडियन है या कोई और देश के हैं, लेकिन अगर आप यूनाइटेड स्टेट्स के नहीं हैं तो नो पे क्लिक करेंगे और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब ये इसके आगे पूछ रहा है select W eight tax form type based on your previous selected answer. So यहाँ पर आप पहले वाले पे डब्ल्यू एट बी ई एन पर क्लिक कर देंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे। अब इसके बाद टैक्स आइडेंटिटी, तो जो नाम जिसके अकाउंट में पैसा जा रहा है उस पर्सन का नाम यहाँ पर आप लिख देंगे। तो पहले भी अगर आपने भरा हुआ तो पहले से ही यहाँ पर नाम दिखाएगा। इसके बाद ये सेकंड वाला आप छोड़ देना, इसके आगे लिखा है country and region of the citizenship, तो यहाँ पर क्लिक करके आप जो भी कंट्री से आप हैं, अगर मैं इंडियन हूँ तो मैं यहाँ पर इंडिया भर दूंगा, आप जो भी कंट्री से हैं आप वो कंट्री यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर फॉरेन, फॉरेन टिन में आप यहाँ पर डाल सकते हैं अपना पैन कार्ड नंबर, जिनकी भी अकाउंट डिटेल आपने भरी है या जिस नाम से आपने ये अकाउंट बना रखा है उसी पर्सन का आप यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालेंगे और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते ही ये पूछेगा कि आपका परमानेंट एड्रेस क्या है, तो यहाँ पर आपका परमानेंट एड्रेस आप डाल सकते हैं। परमानेंट एड्रेस डालने के बाद आप नीचे नीचे जाएंगे तो यहाँ पर ये पूछेगा कि postal address is same as permanent address. तो अगर आपका सेम ही एड्रेस है, अगर आपके दो दो अलग अलग एड्रेस नहीं है तो आप इस बॉक्स पे भी क्लिक कर देना। अब इस ब्लॉक पे क्लिक करने के बाद आप फिर आगे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछेगा are you claiming a reduced rate of withholding under tax treaty, तो यहाँ पर आपको येस पे क्लिक करना है इस तरीके से। अब येस पे क्लिक करते ही इस बॉक्स पे भी क्लिक कर देना और अब यहाँ पर ये फिर से कंट्री पूछेगा। कंट्री पे क्लिक करके तो जो भी कंट्री से आप हैं, मैं जैसे इंडियन हूँ तो मैं यहाँ पर इंडिया पे क्लिक करूंगा इस तरीके से।
अब और नीचे आएंगे, स्पेशल रेट्स एंड कंडीशंस, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि तीन बॉक्स बने हुए हैं, हमें तीनों पे एक एक करके क्लिक करना है। तो चलिए पहले वाले पे क्लिक करते हैं, other copyright royalty such as YouTube partner program, cloud marketplace, reseller model और प्ले पास, इस पे क्लिक कर दिया।
अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आर्टिकल एंड पैराग्राफ, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और फिर ये जो आर्टिकल 12 एंड पैराग्राफ 2A है इस पर क्लिक कर देंगे।
विद होल्डिंग रेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर रिड्यूस ट्रीटी रेट 15% पे क्लिक कर देंगे। I hope आपको समझ में आ रहा है। तो एक बार पढ़ पढ़ के आप वीडियो को बार बार पॉज करके ऐसे देख देख करके आप भर सकते हैं। अब नीचे वाले बॉक्स पे भी क्लिक करेंगे और अब आ जाएंगे सर्विसेज और other business income such as AdSense but not including AdSense for YouTube, इस पर क्लिक करेंगे। सेकंड वाले में आप आर्टिकल 7 एंड पैराग्राफ 1 पर क्लिक करेंगे। विद होल्डिंग रेट यहाँ भी आप zero, zero reduce treaty rate पे आप क्लिक कर देंगे। अब फिर से नीचे जाएंगे, अब यहाँ पर भी आप बॉक्स पे क्लिक कर देंगे और फिर आएंगे motion picture and TV royalty पे, इस पे भी क्लिक करेंगे। आर्टिकल एंड पैराग्राफ क्लिक करेंगे आर्टिकल 12 एंड पैराग्राफ 2A पर, विद होल्डिंग रेट 15 पर ही क्लिक करेंगे आप इस तरीके से। अब नीचे यहाँ पर भी आप क्लिक कर देंगे। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब ये अगला पेज यहाँ पर खुलेगा, तो यहाँ पर आपसे ये पूछेगा कि have you performed any activity और services for Google within the US और do they expect to do in the future. तो ऐसा तो हम कुछ करने वाले हैं नहीं, तो नो पे क्लिक करेंगे, सर्टिफाई के बॉक्स पे क्लिक करेंगे और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर लास्ट में ये पूछ रहा है US tax document delivery preference, तो इस टैक्स की डिलीवरी प्रेफरेंस क्या है, गो पेपरलेस, ठीक है। तो हमें पेपर में डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, तो हम पेपरलेस पे ऑलरेडी यहाँ पे क्लिक हुआ हुआ है, आपको बस यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। गेट डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट पे क्लिक मत करना, सिर्फ यहीं पर क्लिक हो रखा है, हमने यहाँ पे क्लिक किया और अब नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर I confirm that I review the generated tax document to the best of my knowledge and believe they are true, correct and complete, इस बॉक्स पे भी क्लिक कर देंगे और फिर यहाँ नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ये Form कंप्लीट होने वाला है। Certify and sign tax form certification, अब यहाँ पर भी आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। नीचे क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर ये पूछ रहा है ईयर, तो अभी आपको अभी का साल डालना है 2024। और यहाँ नीचे यहाँ पर आप देख रहे हैं include the day month year of the each date, तो अब यहाँ पर आपको आज की डेट डाल देनी है। जैसे कि मैं 19 सितंबर को यहाँ पर Form भर रहा हूँ तो मैंने वही डेट यहाँ पर डाल दी है। ये देखिए nineteen slash zero nine slash two zero two four, उन्नीस सितंबर 2024। अब ये भरने के बाद हम जाएंगे नीचे। ये सब हमने पढ़ लिया है। Do you confirm that you are the beneficiary owner, ठीक है जी, हम ही ओनर हैं। Yes I am the beneficiary owner, name, अब यहाँ पर आप येस पे क्लिक कर देंगे और नीचे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। लो जी, यहाँ पे आपका Form सबमिट हो गया। आप देख सकते हैं 19 सितंबर 2024 यहाँ पर नाम आ गया और ये 2027 में एक्सपायर होगा, जो अभी हमने 2024 में भरा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना Form भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत इजी है। इस वीडियो को पॉज करके प्ले करके आप आराम से Form को भर सकते हैं।